स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं प्रखर कार्यपुस्तिका कक्षा आठ, विषय हिंदी का कार्यपत्रक नंबर बारह। इससे पहले हमने बहुत सारे कार्यपत्रक देखे हैं ग्यारह तक और आकलन पत्रक भी देखे हैं जिनको आपने देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है तो हमारे चैनल को खोलिए और उन कार्यपत्रक को देखिए। इस कार्यपत्रक का प्रश्न स्टार्ट करते हैं। इसमें दक्षता दी गई है छोटी कहानियों को पढ़ना और दी गई जानकारी और तथ्यों से संबंध स्थापित कर पाना। कहानी को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ छोटी सी एक कहानी है। किसी जंगल में एक हरा भरा पेड़ था। उस पेड़ पर बहुत से पक्षी अपना घोंसला बनाकर रहते थे। उन पक्षियों में एक तोता भी था। वह शाकाहारी था। अन्य पक्षी तो फल फूलों के साथ साथ कीड़े मकोड़े भी खा लेते थे, परंतु वह तोता केवल फल, पेड़ के फल फूल खाकर ही संतुष्ट रहता था। एक दिन उस जंगल में एक शिकारी आया। हरे भरे पेड़ की तरह तर, हरे भरे पेड़ पर तरह तरह के पक्षियों को बैठा देखकर उसने शिकार करने की सोची। उसने जहर से बने बाण से एक पक्षी पर निशाना लगाया, किंतु उसका निशाना चूक गया और बाण पेड़ के तने में जा लगा। कुछ दिनों में वह पेड़ जहर के असर से सूख गया और पक्षियों का आशियाना उजड़ गया। तो बच्चों, इस कहानी में से देखते हैं कौन कौन से प्रश्न हैं। प्रश्न नंबर एक है, दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। जंगल में कैसा पेड़ था? हरा भरा या सूखा या विषैला? तो हरा भरा पेड़ था, इसलिए हम हरा भरा पे सही का निशान लगा देंगे। तोता कहाँ रहता था? पिंजरे में, गुफा में या पेड़ पर? तो पेड़ पर रहता था, पेड़ पर सही का निशान लगाएँगे। पेड़ पर पक्षी क्या बनाकर रहते थे? झोपड़ी, घोंसला या बिल? तो घोंसला बनाकर रहते थे, इस पर टिक लगाएँगे। तोता शाकाहारी था, शाकाहारी का अर्थ मांस का सेवन करने वाला या मांस का सेवन नहीं करने वाला? तो मांस का सेवन नहीं करने वाला पे टिक लगाएँगे। अगला प्रश्न नंबर दो है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फल, फूल, पक्षी, जहर, वर्षा, बाण, ये शब्द दिए हुए हैं। पहला खाली जगह भरना है हमको, हरा भरा पेड़ जहर के असर से सूख गया, जहर भरेंगे यहाँ। दूसरा है, पेड़ों पर बहुत से पक्षी अपना घोंसला बनाकर रहते हैं, यहाँ पक्षी हमने भरा है। तीसरा है, बाघ के बाण के जहर से पेड़ सूख गया, यहाँ हम बाण भरेंगे। चौथा है, शाकाहारी पक्षी फल फूल खाकर ही अपनी भूख मिटाते हैं। तो अगला प्रश्न नंबर तीन है, अशुद्ध शब्दों को शुद्ध करके लिखिए। जैसे यहाँ दिया हुआ है घोंसला, तो हम घोंसला लिख देंगे। महात्मा, यहाँ आधा त लगा करके महात्मा को सही लिखेंगे, महात्मा। पश्चात, पश्चात को इस तरह से लिखा जाता है। धार, धार्मिक, धार्मिक को धार्मिक इस तरह से लिखा जाता है। अगला प्रश्न है, शब्द युग्मों से वाक्य बनाइए। जैसे फल फूल से वाक्य बनाना है, बगीचे में कई प्रकार के फल फूलों के पेड़ हैं। दूसरा है पालन पोषण। माता अपने बच्चों का पालन पोषण उचित तरीके से करती है। तीसरा है कीड़े मकोड़े। गौरैया कीड़े मकोड़े खाकर अपना पेट भरती है। तो बच्चों, इस तरह से था ये कार्यपत्रक नंबर बारह कंप्लीट होता है। आगे के कार्यपत्रक देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।